अब हलो वालको आज डिसकस करेंगे फोर बहुत ही important रिक्षन इस चैप्टर जो चैप्टर में पढ़ा रहा था इस चैप्टर के सबसे important reactions है ठीक है वो paper में कैसे आता है question होता है what happened when फिर नीचे question होंगे lead night is heated copper night is heated baking soda is heated zinc metal react with hydrochloric acid आपके सामने इस कदर reaction लिखी होंगी और आपको यह भी पता होना चाहिए कभी-कभी ऐसे लिखा होता है कभी-कभी ऐसे लिखा होता है complete this reaction तो इन सबका जो यह इनका जो answer है वही इनका भी answer है तो मैं एक-एक reaction को complete कर दे रहा हूं आप answer note कर लिजी बिटा देखिए यहां पर आपको अगर दिख रहा होगा तो answer मैं लिख रहा हो यहां पर बनेगा PBO और यहां पर इसके reaction से बनेगा NO2 प्लस O2 बैलेंस करना चाहेंगे तो दो मोल इसके लेने पड़ेंगे तो दो मोल इसके लेने पड़ेंगी आप यह मत सोची कि मैं बैलेंस कैसे करना है अभी आप रटिये आप अग्जाम बहुत पास है मैं सिखा दूंगा मैं रटना समझना कैसे reaction को यहां पर द दो यहां पर भी दो मोल यह दोनों रट लो बता दो एक्सेलेंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टन है यह बिकिंग सोडा इसके दो मोल लेंगे तो बनेगा क्या हमारे पास एक तो बनेगा sodium carbonate दूसरा बनेगा carbon dioxide तीसा बनेगा water h2o दिख रहा है आपको देख लेंगे पार zinc hcl zinc plus hcl हमेंशा याद रखे zinc cl2 बनाता है यानि zinc chloride बनाएगा निकलेगा h2 h2 कभी भी निकलता तो इसके किते मोलेने पड़ेंगे 2 2 h2 है h2 निकल गया zinc chlorine सा जुड़के 2 cl zinc chloride बना दिया तो यह चारो reaction के क्या है जो बहुत बार पूची कहीं है इसलिए मैंने लिख दिया है इन reaction को रटो याद करो कुछ भी करो पट यही reaction रटो पड़ो बहुत ज्यादा सब्सक्राइब कोई बाहर नहीं जाएगा मैं इतना दाविक साथ कह सकता हूं ठीक है हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में तक लिए चाचा बाई बाई लेक्से बताते रहें कैसे लग रहे हैं यह आप अपनी कॉपी में नोट्स बना लो यही टॉपिक के नोट्स सब्सक्राइब कावर चुक्याइब